आप सुन रहे हैं रेडियो Madhuban एक सौ सात पॉइंट आठ एफ एम। सुनते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जीवन रोशनी कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आर जे शुभा और आज हमारे मध्य रहेंगे सिस्टर अनन्या जी, और जो खुद एक यूथ हैं लेकिन एक यूथ लीडर हैं और इतनी कम उम्र में उन्होंने अपनी समझ से इस दुनिया को परिवर्तन करने के राह पर जुड़े हैं और साथ ही साथ उनके अंदर बहुत सारे प्रतिभाएं हैं। है तो वो दिल्ली से, लेकिन रह रहे हैं वर्तमान समय ऑस्ट्रेलिया में। एनवायरमेंटल साइंस में उन्होंने पढ़ाई की और फिर आगे के हायर education के लिए वो ऑस्ट्रेलिया गए और वहाँ पर भारत की संस्कृति को जनमानस तक पहुँचा रहे हैं और खुद भी आध्यात्मिकता को पहचान करके दूसरे लोगों तक और यूथ तक इस आध्यात्मिकता को पहुँचा रहे हैं। उनकी समझ, उनकी ज्ञान की गहराइयाँ आज हम इस कार्यक्रम के माध्यम से जानेंगे। आज हमारा सौभाग्य है कि सिस्टर अनन्या आज हमें गाइड करेंगे। तो आज हम जिस गाने के बारे में बात करेंगे वो है ज़िंदगी एक नाटक है। ये नाटक मूवी से है और इस गाने को गाया है आशा भोसले जी ने। म्यूज़िक डायरेक्टर हैं लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी और इस गाने को लिखा है आनंद बख्शी साहब ने।
जिंदगी एक नाटक है, हम नाटक में काम करते हैं। जिंदगी एक नाटक है, हम नाटक में काम करते हैं। पर्दा उठते ही, पर्दा गिरते ही, सबको सलाम करते हैं। हम नाटक में काम करते हैं।
तो आइए अनन्या जी का स्वागत करते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है इस प्रोग्राम में।
Thank you so much.
जी, तो मैं कहना चाहूँगी हमारे श्रोताओं को कि ये गाने के बारे में भी मुझे गाइड किया अनन्या जी ने। उन्होंने कहा कि इस गाने के बारे में हम चर्चा कर सकते हैं। तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि ज़िंदगी एक नाटक है, हम नाटक में काम करते हैं, इस गाने को आपने क्यों सोचा कि इसके बारे में बात होना बहुत ज़रूरी है?
I think ये जो वर्ड है ज़िंदगी, you know life, तो बहुत ज़रूरी है समझना कि हम किसको लाइफ समझ रहे हैं, किसको ज़िंदगी मतलब जो ज़िंदा है। और यहाँ पर जो पहली लाइन है कि ज़िंदगी एक नाटक है ना, सो जब हम नाटक की बात करते हैं तो more like a theatre drama, वो दिखता है लाइव, दिख रहा है रियल, बट we know कि वो एक स्टोरी पे आधारित है, वो स्टोरी ऑलरेडी बनी हुई है और उस पे वो नाटक चल रहा है।
जी। जी।
सो, वो three D effects, sound and action से हमें लाइफ लगता है, बट यहाँ पे ये बहुत ही um, सुंदर और राइट पर्सपेक्टिव है, सही पर्सपेक्टिव है according to our spiritual model, truth का मॉडल, कि जिसे हम जीवन जीवन कह रहे हैं, जिसे हम लाइफ कह रहे हैं, वो वास्तव में it's a story, वो नाटक है, Drama है।
जी। जी।
तो ये ज़िंदगी एक नाटक है, you know, रंगमंच है और यहाँ पर एक Drama चल रहा है, एक नाटक चल रहा है। और हम जो बीइंग्स हैं, हम जो एनर्जीज हैं, सोल्स हैं, वो यहाँ पर आके बस काम कर रहे हैं।
हम्म।
But what this implies is कि हमारा जीवन, हमारी लाइफ और हमारा संसार अलग है, क्योंकि ये जिसको हम समझ रहे हैं वो तो नाटक है।
जी। जी, कैसे अलग है हमारा संसार? क्या है संसार?
Soul and role, you know, two different things.
हम्म।
जैसे एक एक्टर है और वो थोड़ी देर के लिए एक रोल प्ले करता है, अमिताभ बच्चन है, वो रोल प्ले करते हैं कूली का, वो दूसरी मूवी में रोल प्ले करते हैं शहंशाह का, और कोई एक्टर है किसी मूवी में रोल प्ले करते हैं बादशाह का। So the actor is different और एक्टर की जो लाइफ है वो बिल्कुल डिफरेंट है। उसकी फैमिली, उसका घर, उसका रियल पर्सनालिटी वो बिल्कुल अलग है। और थोड़ी देर के लिए वो एक रोल में आया है जिसमें उस कूली की, उस शहंशाह की पर्सनालिटी बिल्कुल अलग है और उसको वो लाइफ दे रहा है, उसको वो जीवन दे रहा है उस रोल को।
जी।
कैसे दे रहा है? बाय नोइंग कि मैं अलग हूँ उस रोल से। तो वो रोल को जस्ट एक मास्क की तरह उसने पहना है।
जी।
रोल की जब हम बात करते हैं तो उसमें डायलॉग्स तो हैं ही, स्क्रिप्ट है, डायलॉग्स हैं, वो डायलॉग को बोलने का तरीका, उस रोल को निभाने का तरीका, फील करने का भी तरीका है।
हम्म हम्म।
तो अमिताभ बच्चन कैसे फील करेगा किसी बात को वो बिल्कुल अलग है, लेकिन वो शहंशाह के रोल में कैसे फील करेगा वो बिल्कुल डिफरेंट है।
जी।
कूली के रोल में वो उसी लाइन को कैसे फील करेगा, that has to be different. तो एक तरफ है रियल लाइफ, एक तरफ है नाटक की लाइफ और एक है उसकी रियल लाइफ।
जी।
तो हम जिसको कह रहे हैं you know आज मेरे साथ ये हो गया, you know this is my life, you know जब हमसे कोई पूछता है कि how are you, you know how is life, तो हम लाइफ को बताते हैं कि आज ये हुआ मेरे साथ, कल ये होना है, कल मैं वहाँ जा रही हूँ।
हम्म।
तो how is life का अंडरस्टैंडिंग हमारी है कि लाइफ मीन्स सिचुएशंस आउटसाइड। तो मेरे रोल में जो जो बातें आ रही हैं that's my life. तो फिर I will say कि हाँ कल ये हुआ था मेरे साथ, आज ये होगा, आज मुझे वहाँ जाना है। तो हम सोच रहे हैं ये लाइफ है। बट एक्टर के लिए लाइफ मतलब एक्टर की लाइफ मतलब उसकी फीलिंग्स, उसके आ, उसका पर्सपेक्टिव वो डिपेंडेंट नहीं है आज क्या हुआ, कल क्या होना है, कल किस सिचुएशन में जाना है। ये सब एक्सटर्नल सिचुएशंस हैं और ये लाइफ रियल नहीं है, you know, ये पार्ट ऑफ the story है, बिगर पिक्चर, पार्ट ऑफ एक नाटक है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो इस तरीके से रोल बिल्कुल अलग है और soul बिल्कुल अलग है। और जब soul कॉन्शियस होके रोल में आता है तो वो कोई भी रोल परफेक्टली प्ले करेगा।
जी, ओके। तो इसमें एक लाइन है कि पर्दा उठते ही पर्दे पर्दा उठते ही पर्दा गिरते ही सबको सलाम करते हैं, हम नाटक में काम करते हैं, ज़िंदगी एक नाटक है। तो सलाम करते हैं, इसका क्या महत्व है, क्या कहना चाह रहे हैं आप?
जस्ट जैसे ही पर्दे गिरते हैं, पर्दे उठते हैं, बिटवीन मतलब पर्दा हटने से और पर्दा वापस क्लोज होने से बीच में जो भी हुआ वो जस्ट एक you know that is not my reality.
जी।
वो जस्ट एक आ, बीच की जो स्टोरी है, वो स्क्रिप्ट है, वो प्ले आउट हो गई, क्योंकि रंगमंच स्टेज पे एक स्टोरी होगी। तो जब जैसे ही पर्दा ओपन अप हुआ, मूवी हैज स्टार्टेड ना, और फिर हमें ये भी पता है कि डेफिनेटली जो मूवी स्टार्ट हुई है वो एंड होगी। So including the story of Ananya, actor को पता है कि ये स्टोरी शुरू हुई है एंड ये स्टोरी ख़त्म होगी ना।
hmm.
तो इसी तरह जो हमारी जो पर्सनल ये जो स्टोरी है, जितना हम इसको आ, इसकी बातों को और इसकी सभी जो सिचुएशंस है, इसको हम जब स्पिरिचुअल मॉडल से देखते हैं तो हम क्या समझते हैं कि एवरीथिंग जिसके साथ हम लगाते हैं कि मेरे साथ, मुझको, तो we understand कि ये सब अनन्या का सब कुछ it's a story and actor बिल्कुल अलग है।
ji.
तो ये सब कुछ मतलब पर्दा ओपन हुआ है तो स्टोरी चल रही है, एक दिन पर्दा बंद होगा, स्टोरी बंद हो जाएगी, और उस बीच में हम नाटक में काम कर रहे हैं।
हम्म।
तो हमारी जब हमको ये आइडिया है कि ये अलग है और ये एक स्टोरी है, तो अगर स्टोरी में मुझे कहीं पर पहुंचना है, ग्यारह बजे कहीं पहुंचना है, ट्रैफिक हो गया है, ट्रैफिक जैम हो गया है, बहुत सारे रीजंस हैं डिले होने के, तो उस समय एक्टर के पास चॉइस है कि वो अनन्या की स्टोरी में मैं लेट हो रही हूँ, उस एंग्जाइटी को एक्सपीरियंस करे, उस you know बेचैनी को एक्सपीरियंस करे, ब्लेम करे, ये गवर्नमेंट ऐसी है, ड्राइवर ऐसा है, ये सब चॉइस है। और दूसरा एक्टर अपने रियल पर्सनालिटी में आए और वो अनन्या की स्टोरी से स्टेप बैक कर ले, तो ये चॉइस है।
जी।
तो हमें पता है कि पर्दे के उठने और ख़त्म होने से, बंद होने के बीच में जो भी चल रहा है, it is a story and I have the choice ना, क्योंकि हम नाटक में बस काम कर रहे हैं, I have the choice कि हम नाटक से अलग अनुभव करें।
जी।
नाटक में जो बातें आ रही हैं, उतार चढ़ाव आ रहे हैं, बहुत किसी ने अच्छे डायलॉग पे बहुत ताली बजाई और किसी ऐसे डायलॉग पे सब बहुत बुराई कर रहे हैं स्टोरी की, you know Character की।
ji. हम्म।
I have the choice कि मैं कैरेक्टर को जब सब अच्छा देख रहे हैं तो मैं बहुत अच्छा फील करूं, या कैरेक्टर को कुछ लोग बॉयकॉट कर रहे हैं, बुली कर रहे हैं, तो मैं you know अपनी वैल्यू को कम कर लूँ। So that is why it is important to know कि जिसको हम जीवन जीवन कह रहे हैं, it's a story, it is just a story. और हमारा स्पिरिचुअल मॉडल यही कहता है कि जब हम इस स्टोरी से थोड़ी देर के लिए भी डिटैच होते हैं तो हम इस स्टोरी की सभी बातों को राइट वे से डील करते हैं, बेटर टेक्निक्स, बेटर स्किल्स के साथ हम डील कर सकते हैं।
जी। जी।
किसी की बुलिंग, किसी का बॉयकॉटिंग, किसी का जेलसी, इस सब को हम बहुत बेटर हायर पर्सपेक्टिव से डील कर सकते हैं जब हम समझें कि it's part of the story, part of नाटक, है ना, ये सिर्फ नाटक का हिस्सा है, Drama है। जैसे ही हम ये भूल गए कि ये नाटक है, तो हम भूल जाएंगे कि ये शुरू होता है और ख़त्म भी होता है। और जहाँ पे हमने ये समझ लिया, ये भूल गए हम कि ये ख़त्म भी होता है, सो हमने ये भूल गए कि हमको यहाँ से जाना है।
जी। जी।
तो यहाँ पर हम स्टोरी की हर बात को क्लेम करना, उसको पकड़ना, ये सब स्टार्ट हो जाता है, जिससे इनसिक्योर फील करना, you know, घबराना, अपने को एंग्शियस, डिप्रेशन। तो ये बहुत बड़ा सत्य है कि ये नाटक है और हम नाटक में बस काम कर रहे हैं और चॉइस है कि नाटक से अलग एक्सपीरियंस करें।
जी। जी, बिल्कुल। और आगे मैं एक सवाल ज़रूर पूछूँगी, जाते-जाते आप इसका जवाब दीजिएगा कि हमें याद क्यों नहीं रहता और कैसे याद रखें कि ये एक नाटक है।
जी।
लेकिन गाने की कुछ लाइन्स के ऊपर आते हैं और कहते हैं कि खेल में कभी बजती है तालियाँ और देते हैं लोफ़र गालियाँ, जैसे आपने भी कही है कि कभी हम अच्छे किरदार निभाते हैं तो लोग तालियाँ बजाते हैं और नहीं निभा पाते हैं तो लोग कटाक्ष भी करते हैं। अ, तो उस समय अगर प्रैक्टिकल लाइफ़ में ये हो रहा है और हमें याद रखना है कि ये एक खेल है, ज़िंदगी है, रंगमंच है, तो अपनी वैल्यू को बढ़ाएँ कैसे? क्योंकि वो हर तरफ संकल्प और लोगों की बातें तो आपको हर पल वो ताना ही मार रहे हैं, तो वहाँ पर अपने आप को कैसे स्टेबल रखें हम?
हम्म हम्म जहाँ पे भी हम ये समझते हैं कि ये स्टोरी ये लाइफ है, you know, Ananya की जो कहानी चल रही है या संगीता, you know, Peter की, माइकल की जो कहानी है, ये मेरी लाइफ है। जहाँ पे एक्टर भूल जाता है, you know, just like any actor, अगर हम रोल में पूरे डूबने लगते हैं तो उस एक्टर को डॉक्टर भी बोलता है कि अभी आप एक्टिंग छोड़ दो, क्योंकि आपको आपकी याददाश्त, you know, कि आपकी रियल फैमिली कौन है, आपका घर क्या है, तो वो डेंजरस होने लगता है।
जी। जी।
समाज के लिए वो व्यक्ति डेंजरस होने लगता है। कई बार ऐसे सेलिब्रिटीज़ हैं जिनके जो फैंस होते हैं वो इतना उनको कॉपी करने लगते हैं कि थोड़े टाइम बाद उन्हें लगने लगता है कि हम वही सुपरस्टार हैं।
जी।
तो इस तरीके से कईयों को you know medical treatment की, मतलब it becomes very serious, society के लिए वो हानिकारक हो जाता है, उनका जो ये साइकोलॉजिकल you know twist है। तो ऐसे ही मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया की यही हालत है कि सब सबके अंदर इतना मेजर कंफ्यूजन आ गया है um, कि soul बिल्कुल अलग है और रोल बिल्कुल अलग है। तो यहाँ पर ये जो कंफ्यूजन स्टार्ट होता है, इसी को हम कहते हैं ego is taking over, you know.
Okay.
Ego मतलब फॉल्स इमेज, you know, हमारी जो एक uh, हमने फॉल्स इमेज बना रखी है, that is taking over. तो जितना ज़्यादा ईगो is active ना, अहंकार, ईगो, ये जितना ज़्यादा एक्टिव है, तो ये इस कहानी में किसी ने थोड़ा सा भी क्रिटिसाइज़ कर दिया, थोड़ा सा कुछ ऑफेंसिव बोल दिया या कुछ बोल दिया, ये उस फिल्टर से लेता है, ईगो इस फिल्टर से लेता है कि मेरे पे अटैक हो रहा है, आ, मेरे वो ऑफेन ऑफेंस लेता है ना।
हम्म जी।
ज़रूरी नहीं है कि सामने वाला ऑफेंसिव ही बोल रहा है, किसी ने कोई नॉर्मल बात भी कही हो सकती है, क्योंकि नाटक में क्या है, नाटक is mainly for entertainment.
जी।
नाटक का उद्देश्य ये है, कोई भी नाटक हो, एक्शन हो, ट्रेजेडी का हो, पॉलिटिक्स का हो, तो नाटक में बहुत सारी बातें आती हैं ताकि वो इंटरेस्टिंग बने।
जी।
तो ये जो ट्वेंटी फोर सेवन जो हमें आंखों से दिख रहा है, ये एक नाटक है और यहाँ पे बहुत सी इंटरेस्टिंग बातें होती हैं। कभी ये किसी ने कुछ कह दिया, कभी किसी ने ये कर दिया, कभी सक्सेसफुल कुछ सीन हो रहा है। तो एक्टर के लिए जो जागृत है, उसके लिए स्टोरी की ये सारी बातें बहुत इंटरेस्टिंग हैं।
जी।
उसको आके स्टोरी के कैरेक्टर को किसी ने कुछ कह दिया कि ये ऐसे, उसके बारे में थोड़ी गॉसिप कर दी, तो उसे लगेगा वो you know twist in the story, वो इस नज़र से देख रहा है।
हम्म।
तो उसके लिए एवरी सेकेंड is कि ये मज़ेदार है, है ना, मज़ेदार है, क्योंकि वो एक्टर भी है और साथ में वो ऑब्जर्व भी कर रहा है, ऑडियंस भी की तरह भी बैठा है।
जी। हम्म।
तो ऑडियंस तो नाटक को तीन घंटे के लिए बस मज़े के लिए देख रही है कि हम थोड़ा सा हमें ब्रेक मिल जाए।
हम्म। जी।
तो ऐसे ही यहाँ पे जब ईगो बेस्ड हमारी थिंकिंग हो जाती है, तो स्टोरी की, नाटक की हर बात को हम हाइप करने लगता है ईगो, वो हर बात को एक्स्ट्रा नेगेटिव लेता है, क्योंकि ईगो का नेचर है हर चीज़ में नेगेटिविटी क्रिएट करना। तो ऐसा हो सकता है कि किसी ने कुछ you know action कर दिया, किसी ने कुछ कह दिया जो कि बहुत राइट नहीं है, बट we understand कि वो नाटक का हिस्सा है।
हम्म।
और जब वो नाटक का हिस्सा है तो मेरी फीलिंग्स कम फ्रॉम soul का असली व्यक्तित्व।
जी।
तो ईगो का पर्सनालिटी है नेगेटिविटी की, you know हर चीज़ को पर्सनली लेने की, इनसिक्योर होने की, और soul का पर्सपेक्टिव है पॉजिटिव देखने का, हर चीज़ को मज़े में लेने का, लाइट रहने का, you know easy रहने के। ये soul की एट्रीब्यूट्स हैं।
जी। हम्म।
और ये कैसा भी रोल चल रहा है, उसके पीछे जो soul है, उसके पीछे जो इनविजिबल स्टार है, हम soul को कहेंगे इनविजिबल स्टार। तो हर एक स्टार का यही नेचर है कि फन, you know, light रहना, इजी रहना। तो जब हम ये क्रिटिसिज्म, ये बाहर की नेगेटिविटीज़ को, ऐसी बातों को फन के you know perspective से लेते हैं, soul के पर्सपेक्टिव से, तो अंदर में ईगो ख़त्म होता है, ईगो टूटता है और सारा जो दुख का कारण है वो सिर्फ ईगो है ना।
जी।
It is not कि किसी ने कुछ कह दिया, किसी ने कुछ जेलसी कर रहे हैं या कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, कोई हमें सक्सेसफुल नहीं देखना चाह रहा, ये सब हमारे दुख का कारण नहीं है। दुख का कारण बस ईगो है। तो जैसे जैसे हम soul जो है वो जागृत होके इनविजिबल स्टार स्टोरी को स्टोरी देख रहा है, तो उसकी हर ट्विस्ट एंड टर्न को पॉजिटिवली लेता है, खुशी खुशी से लेता है और उससे अंदर का ईगो जो है वो ख़त्म होने लगता है।
हम्म।
और जैसे जैसे ईगो ख़त्म हो रहा है तो को कैसा भी सीन आ जाए, ऑडियंस is happy, क्योंकि उसका मेन मकसद है एंजॉय करना।
जी।
तो कैसा भी सीन आ जाएगा तो एंजॉय करते रहेंगे, है ना। तो कभी तालियां हैं, कभी गालियां हैं।
हम्म।
So now actor is just, उसका एजेंडा ताली वाले के साथ फ्रेंडशिप करना, गाली वाले के साथ इसको इग्नोर करना, इसको अवॉइड करना नहीं है। उसका इंटेंशन is enjoy करना।
जी।
तो ताली बजा रहा है बहुत अच्छी बात है, गाली दे रहे हैं बहुत अच्छी बात है, <laughs> क्योंकि मुझे तो कुछ नहीं हो रहा है, it's just a character in the story, और ये कैरेक्टर अभी ख़त्म हो जाएगा, थोड़े टाइम बाद रहेगा ही नहीं।
जी।
तो इससे एक एनलाइटनिंग, you know, constant जीवन, जैसे जैसे नाटक का एक एक सीन बीत रहा है, soul is happy irrespective of what is happening.
जी। जी। लेकिन कई बार लगता है कि ये बहुत डिफ़िकल्ट है। हम जब दूसरों के रोल प्ले देखते हैं ना तो हमें अ, लगता है कि ऐसे एक्टिंग करना चाहिए, वैसे एक्टिंग करना है, हम ईज़िली जजमेंट पास कर देते हैं। लेकिन जब हम खुद को देखते हैं ना तो फिर जैसे आपने ईगो की बात कही, तो उस ईगो से आगे बढ़ कर के अपने आप को एक्सेप्ट करना और अपने रोल को निभाना बहुत डिफ़िकल्ट लगता है। आपको क्या लगता है, क्या ईज़ी है थोड़ा? क्या प्रोसीजर है इसका?
हम्म ये हर किसी किसी को भी हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हैं। सबके पास, हर एक इनविजिबल स्टार के पास अगर वो क्लैरिटी आ जाए, वो अंडरस्टैंडिंग आ जाए कि मेरी पर्सनालिटी कैसी है। सो स्टोरी, जो स्टोरी का जो कैरेक्टर है, तो स्टोरी का कैरेक्टर हो सकता है um, कोई भी मनोज भाई, you know, एक स्टोरी के कैरेक्टर हैं, तो उसकी एक अपनी पर्सनालिटी है, उसके लिए ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, आ, उसके पास बहुत बड़ी लिस्ट है ना।
जी।
तो स्टोरी का जो कैरेक्टर है उसके दृष्टिकोण में कौन अच्छा है, कौन बुरा है, कौन सही है, कौन गलत है, हर चीज़ के लिए लिस्ट है। वो किसको प्यार देगा, किसकी रिस्पेक्ट करेगा, किसी के पास you know बहुत अच्छा फ़ोन है उसकी रिस्पेक्ट करेगा, किसी के पास दिख रहा है कि you know, तो हर उस कैरेक्टर के पर्सपेक्टिव में, दृष्टिकोण में बहुत सारे ऊपर नीचे हैं। तो हम हम सब एक कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं।
जी।
तो अगर जब भी हम इस कैरेक्टर के दृष्टिकोण से कोई भी सीन देखेंगे तो हमेशा ये चीज़ है, ये होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, ऐसा क्यों हुआ, ऐसा नहीं था, ये सब you know involve रहेगा। माइंड में इस तरीके के संकल्प आते रहेंगे, ये साइक्लिकल थॉट्स, ये बार बार यही थॉट्स घूमते रहेंगे, जिससे फिर वो पैटर्न बन जाता है, ये होना चाहिए, नहीं होना चाहिए।
हम्म।
तो एक्सपेक्टेशंस का you know constant patterns बन जाते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग।
जी जी।
और जैसे ही हम ये समझते हैं कि ये जो इनविजिबल स्टार है, इसका जो नेचुरल नेचर है, नॉर्मल नॉर्मल नेचर है इसका, वो नॉर्मल नेचर है कि ये स्टोरी के अंदर एक तरफ से आ रहा है, you know पर्दे के पीछे आया, कॉस्ट्यूम लिया, पर्दे पर पूरा कॉस्ट्यूम से स्क्रिप्ट प्ले आउट करी, नाटक you know role play किया, और फिर कॉस्ट्यूम चेंज करके अपना घर चला गया। तो पूरी स्टोरी में जो भी हुआ कैरेक्टर में अप्स एंड डाउन्स, तो इस एक्टर पे एक परसेंट भी इसका असर नहीं पड़ा।
जी।
वो जैसे आया था वो वैसे ही घर जाएगा।
हम्म।
स्टोरी में उसको स्ट्रेचर पे लिटा दिया है, पूरे बॉडी में खून खून डाल दिया है, चोट लग गई है। जैसे ही सीन चेंज हुआ, एक्टर को कुछ नहीं हुआ है। तो यहाँ पर भी हर एक इनविजिबल स्टार के पास ये एक बहुत ही लिबरेटिंग अंडरस्टैंडिंग है, ट्रुथ है, सत्य है ये कि कहानी में कुछ भी हो रहा है, नो कैरेक्टर को, मनोज भाई को कोई ये समझ रहा है, मनोज को कोई ऐसा कह रहा है, राजीव को कोई you know बुली कर रहा है, किसी ने सुना दिया, डांट दिया, उसके साथ बचपन में ऐसा हो गया। इनविजिबल स्टार सेफ है, उसको कुछ भी नहीं हुआ है, वो बिल्कुल सेफ है, थोड़ी देर के लिए स्टोरी में आया है। तो इसको आ, लेकिन नाटक चलते हुए इसको लिव करना, इसको जीना ना, तो इसको जीते जीते जितना हम आते हैं इस रियलिटी में कि I am safe, मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं बिल्कुल सुरक्षित हूँ, और मेरा मेरा जो पूरा फैमिली है ना, वो सभी स्टार्स की फैमिली है।
जी।
तो हम हर एक का नेचर है एक दूसरे को प्यार देना, एक दूसरे को सम्मान देना। तो इसमें हम दो मिनट भी अगर इसको रिवाइज करें तो जो ये ईगो बेस्ड हमारा पर्सपेक्टिव है, जजमेंट्स पास करने का, क्रिटिसिज्म देने का, लेने का, गिल्टी फील करने का, बहुत जल्दी कंपेयर करने का अपने आप को, तो ये सब ईगो के जो पैटर्न्स हैं ये डिसॉल्व होंगे।
जी। हम्म।
तो इसके लिए बस करना इतना है कि दो मिनट के लिए ही, दो मिनट के लिए ही सही, पूरा इनविजिबल स्टार मनोज को बिल्कुल छोड़ दे ना। दो मिनट के लिए मनोज के इस सेकंड तक मनोज के साथ आज पूरे दिन क्या हुआ, छोड़ दिया।
जी।
इस सेकंड तक अनन्या के साथ अभी तक क्या हुआ है, आज क्या क्या हुआ नाटक में, उसको छोड़ के मैं बिल्कुल सेफ हूँ, मैं बिल्कुल सुरक्षित हूँ, मैं आ, जैसी हूँ वैसी बहुत, मैं आत्मा बहुत ही सुंदर हूँ और मैं आत्मा परफेक्ट हूँ एक्चुअली, है ना।
हम्म।
एक्टर बहुत स्किल्ड है, एक्टर बहुत ही सक्सेसफुल है, तभी तो उसको रोल मिल रहा है। तो हर एक जो इनविजिबल स्टार है वो परफेक्ट है, वो फ्लॉलेस है। तो दो मिनट के लिए इस एक्सपीरियंस में आना, इसको रिवाइज करना। तो स्टोरी बेस्ड जो हमें सही लगता है, क्योंकि स्टोरी में बहुत सारी कंडीशनिंग है ना, कहाँ पढ़ाई करी, कैसे लोगों के साथ रहे, तो ये सब कंडीशनिंग जो है ये डिसॉल्व होती है, डिसअपियर होती है।
जी। हम्म।
तो इससे ये जितने भी नेगेटिव थॉट पैटर्न्स हैं, नेगेटिव एटीट्यूड्स हैं, विक्टिम फील करना अपने को, बहुत जल्दी फील करना कि मैं बेचारी हूँ, है ना, मैं बेचारा हूँ, अपने को लिमिट करना, कोई सिचुएशन आएगी नहीं, मुझसे नहीं हो पाएगा, ये सब कुछ you know dissolve होगा। और soul की जो रियल पावर है, soul का जो रियल you know attitude है, विनर का एटीट्यूड ना, बिल्कुल केयर फ्री, बेफिक्र, तो वो इजीनेस, वो लाइटनेस आएगी।
जी। जी।
तो इसको एक्सपीरियंस करना है दो दो मिनट के लिए। So this is called detachment from the story, न्यारा होना, कहानी से, स्टोरी से न्यारा होना।
okay. जी। जी। और हर एक जो मूवी है, जो फ़िल्म है, उसके कोई डायरेक्टर होते हैं और वो चूज़ करता है कि, कि किसको हीरो रोल देना है, किसको क्या रोल देना है। तो हमारा ये जो लाइफ़ है, जो आप soul और स्टार की बात कर रहे हैं, तो इस लाइफ़ के, इस फ़िल्म के भी कोई डायरेक्टर हैं?
हम सब की जो पर्सनल स्टोरी है, जैसे कहें कि अनन्या की, मनोज या माइकल, you know Elizabeth, ये सब जो स्टोरीज हैं, इसका जो पर्सनल डायरेक्टर है वो है हमारी खुद की समझ, इंटेलेक्ट, जिसको हम बुद्धि कहते हैं।
ओके। हम्म। हम्म।
तो अंदर में, हमारे इनर वर्ल्ड में हमारी बुद्धि की क्या समझ है, तो डायरेक्शन, उस दिशा में हम चल रहे हैं। सो, जैसे कि मेरी समझ ये है कि ईंट का जवाब पत्थर से देना चाहिए, है ना। कोई आ, कोई कुछ गलती करता है तो उसी समय उसे बता देना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए, है ना। तो जब हमारा ये समझ है, तो इस समझ के बेसिस पे हमारा सोचने का तरीका होगा, देखने का तरीका होगा, और इससे फिर हम खुद अपनी स्टोरी को क्रिएट करते हैं। इस आधार पे हम सिचुएशंस को इनवाइट करते हैं ना।
जी।
जिसका समझ ये है कि आ, मान लीजिए किसी की समझ ये है कि मेरे साथ हमेशा लोग आ, मैं सबके साथ अच्छा करती हूँ और मेरे साथ सब बुरा करते हैं, है ना, that is my understanding, ये मेरी समझ है।
हम्म। हम्म।
किसी अनुभव के आधार पे हो सकती है। एक बार ऐसा हो सकता है कि कुछ हुआ हो जहाँ हमने अच्छा किया और सामने वाले ने रिटर्न में नहीं किया, तो उस बेसिस पे हमने समझ बना ली।
जी।
या बहुत छोटी एज में आ, हम जिस तरीके का प्यार एक्सपेक्ट कर रहे हैं अपने माँ बाप से, उन्होंने वैसा प्यार नहीं दिया, तो हमने अपने अंदर ये समझ बना ली कि मुझे कोई प्यार नहीं करता, है ना, उसके पेरेंट्स तो इतना करते हैं, मुझे कोई प्यार नहीं करता।
जी।
तो ये समझ हमने बना ली। अब वो इंसिडेंट में कितनी सच्चाई है वो तो बाद की बात है। कई बार हमारे लिए प्यार का मतलब है अ, साथ में मेरे साथ खेलो, साथ में ये करो वो करो, लेकिन पेरेंट्स के लिए प्यार का मतलब कुछ और हो सकता है कि वो आपको खाना टाइम पे दे रहे हैं, वो आपको you know उठा टाइम पे रहे हैं, रेडी कर रहे हैं, गिफ्ट्स ला रहे हैं। तो ये सब इस इस सब को साइड में रख के जैसे अब हमने समझ बना ली है कि मुझे कोई प्यार नहीं करता या मेरे साथ मैं अच्छा करती हूँ, मेरे मेरा सब फ़ायदा उठाते हैं। अब इस समझ के आधार पे मैं अपनी स्टोरी खुद क्रिएट कर रही हूँ इस पैटर्न से, और ऐसी सिचुएशंस और ज़्यादा आएंगी क्योंकि अब हमने अपने माइंड में, हमने बुद्धि में ये समझ बनाई और हमारा जो माइंड है, सो टू थिंग्स, soul के पास एक समझ है, इंटेलेक्ट है, और जो समझ उसने बना ली है, तो अब माइंड जो है उस समझ का प्रूफ दिखाएगा।
जी। हम्म।
मन का काम होता है कि वो जो भी समझ आपने अपने अंदर में पकड़ ली है उसका प्रूफ दिखाना।
हम्म।
तो वो अब ऐसी सिचुएशंस अट्रैक्ट होंगी जिसमें बार-बार हमारे अंदर ये बिलीफ, ये समझ पक्की होगी कि हाँ, मुझे सब स-, फ़ायदा उठा लेते हैं, मैं अच्छा करती हूँ, मेरे साथ बुरा होता है, हाँ मुझे कोई प्यार नहीं करता, ऐसा।
तो इन समझ जो समझ है हमारे अंदर, इसको कैसे चेंज कैसे करें?
इस समझ को हम शिफ्ट करते हैं ट्रुथ के आधार पे।
ओके।
मतलब ये समझ जो है ये अनन्या के एक्सपीरियंसेस पे बेस्ड है ना।
ओके, हम्म।
इसकी घटना, इसके साथ तीन साल में क्या हुआ, तेरह साल में क्या हुआ, तीस साल में क्या हुआ ना, फिर चालीस साल की उम्र में क्या हुआ, इसके बेसिस पे, ये इंसिडेंट्स पे ये समझ बन रही है।
हम्म।
क्योंकि मैं मैं समझ रही हूँ कि मैं वो कैरेक्टर हूँ, वो रोल हूँ, और उस रोल में किसी ने कुछ कहा, कैसा किया, तो मैंने उस बेसिस पे समझ बना ली कि मेरे साथ ऐसा होता है। अब हम इस समझ को ड्रॉप करते हैं और हम ट्रुथ में आते हैं, मतलब एब्सोल्यूट ट्रुथ, हर एक का जो सत्य है।
हम्म।
तो हर एक का सत्य यही है, इनविजिबल जो पॉइंट ऑफ लाइट है, हमने कहा ना, इनविजिबल जो स्टार है, जो एक्टर है, हम उसके दृष्टिकोण से सब कुछ देख रहे हैं।
जी। हम्म।
तो उसके दृष्टिकोण से हम जब सब कुछ देखते हैं तो एक ही एक ही सेकंड में हमें क्या नजर आता है कि मैं ही मास्टर हूँ, है ना, मैं मास्टर हूँ।
जी।
मैं कैसे मास्टर हूँ? मैं अपनी समझ ट्रुथ के आधार पे, कि हर एक एक्टर बहुत अच्छा है, हर एक इनविजिबल स्टार है, सब स्टार्स हैं और सब डिफरेंट डिफरेंट रोल प्ले कर रहे हैं। और दो रोल एक्टर, दो एक्टर्स के बीच में स्क्रिप्ट में क्या हो रहा है, जैसे कि एक you know Michael है और उसके साथ एक लड़का है अली, तो अली और माइकल आपस में लड़ रहे हैं, है ना। स्क्रिप्ट उनको ऐसी मिली है कि स्टेज पर आके वो दोनों लड़ रहे हैं, लेकिन स्टेज के पीछे, बैक स्टेज, वो दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं, तो रोल प्ले में वो आके लड़ रहे हैं।
जी।
तो अभी की हमारी समझ, अब जहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं, हम जैसे ये समझ लाते हैं कि एक्टर और एक्टर, हर एक एक्टर का एक दूसरे के लिए प्यार है, इटर्नल प्यार है, क्योंकि नेचर ही हर soul का है to give love, to give happiness.
हम्म।
अब हम कैसे पता करें कि ये नेचर है और ये हम फिलॉसफी नहीं है, क्योंकि हमें दिख रहा है कि गुस्सा कर रहे हैं, um, तेज़ बोल रहे हैं, negative you know negativity create कर रहे हैं, बट हम कह रहे हैं कि नहीं, हर एक का नेचर है you know प्यार देने का, है ना, हर एक का नेचर, हर एक बहुत स्वीट है, लवली है।
जी।
तो ये फिलॉसफी नहीं है, ये ट्रुथ है। अब हम कैसे पता करें ये ट्रुथ है? जो भी हमारा ट्रुथ है वो ही फीलिंग, वो ही एक्सपीरियंस हमारे लिए कंफर्टेबल है।
जी।
कोई भी ईगो में आकर गुस्सा करके कभी खुश नहीं होगा, अनकंफर्टेबल फील करेगा, बेचैनी सी रहती है, अपने से दूर आ जाते हैं हम। तो ये हमारी स्टार्टिंग पोजीशन है कि हम सब ही का नेचर है प्यार देना, प्यार लेना, हम सब का नेचर है सुख देना, सुख लेना। तो स्क्रिप्ट में कुछ भी हुआ, दिख रहा है कि कोई नाराज़ हो गया, दिख रहा है किसी ने आज तेज़ से बोल दिया, दिख रहा है कि हमने भी अपने स्क्रिप्ट से कुछ ऐसा निकल गया, बोल दिया, ठीक है, कोई बात नहीं, अब जो नाटक में हो गया है वो हो गया है, we can't change that.
जी।
दो मिनट के लिए कम टू this truth, इस सत्य में आ जाएं, इनविजिबल स्टार के पर्सपेक्टिव से देखें कि सब बहुत अच्छी फैमिली है, सब एक ही फैमिली के हैं, सबका एक दूसरे के साथ बहुत प्यार है। तो ये एटीट्यूड जैसे हम शिफ्ट करते हैं तो स्टोरी के लेवल पे भी चीज़ें चेंज होने लगेंगी, है ना।
जी।
We start as if कि हम एक नई स्टोरी लिखने लगते हैं इस आ, सुरक्षित मानसिकता से ना, सेफ माइंडसेट से।
hmm.
कोई कितना भी प्रवोक करे, कोई कितना भी you know आपको एजिटेट करने के लिए कुछ बोले, कुछ कहे, लेकिन आप जब इस एटीट्यूड में फर्म हैं, भले पूरे दिन नहीं, लेकिन दिन में बस दो तीन ही मिनट, दो तीन मिनट इसके साथ हमें एक्सपेरिमेंट करना है।
हम्म। जी।
हम कहें कि इसके साथ सिर्फ खेलना है कि नाटक अलग है और नाटक में कोई कोई कैरेक्टर क्या कर रहा है, सब कैरेक्टर है ना।
जी। जी।
समटाइम्स हम कैरेक्टर को ये भी कहते हैं कि कार्टून्स हैं ना, सब कार्टून है।
हम्म।
तो ये कैरेक्टर और कार्टून आपस में क्या बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये अलग है, लेकिन हम सब back stage back stage reality है कि हम सब स्टार्स हैं और हम सब का नेचर है you know बहुत ही प्यारा, हम सब का नेचर है हैप्पीनेस का, जॉय का और इजी रहने का ना, निश्चिंत रहने का, सुकून में रहने का।
जी।
तो हम ऐसा कहेंगे कि दिन में दो दो मिनट तीन चार बार अगर हम इसके साथ खेलें तो समझ चेंज होने लगेगी।
जी। हम्म।
डायरेक्टर चेंज हुआ, समझ चेंज हुई, स्टोरी में भी इम्पैक्ट आने लगेगा, स्टोरी चेंज होने लगेगी ना।
जी।
स्टोरी में विक्टिम के सीन्स, प्रॉब्लम के सीन्स, ये सब शिफ्ट हो जाएंगे।
जी। और यहाँ पे कुछ लाइंस इस प्रकार से हैं।
कि भले बनते हैं, बुरे बनते हैं, अपना नाम बदनाम करते हैं, हम नाटक में काम करते हैं, ज़िंदगी एक नाटक है, हम नाटक में काम करते हैं। तो क्या भले बनते हैं, बुरे बनते हैं, ये हम खुद ही बनते हैं और खुद को ही बदनाम करते हैं हम?
जब हम अपने को नाटक का किरदार समझ रहे हैं तो whatever role I am given, you know, अगर कॉलेज की एक वार्डन है, हॉस्टल की एक वार्डन है, तो हॉस्टल के स्टाफ के लिए वो बहुत अच्छी है, बहुत भली है, स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है।
जी, जी। हुँ।
तो वार्डन का रोल किसी के लिए बहुत अच्छा है, किसी के लिए बहुत ही उनके लिए जीवन में वही प्रॉब्लम है। बट हम अपने रोल को जस्टिस करते हैं ये समझ के कि मुझे इस रोल को किसी की नज़र में अच्छा नहीं प्रूफ करना है।
हुँ।
जब हम ये इसमें फर्म होते हैं कि मुझे अनन्या को किसी की नज़र में अच्छा बनाने का, बुरा बनाने का कोई शौक नहीं है, ये तो जस्ट एक रोल है।
जी। हुँ।
तो हम इस रोल में एक्टर ऑथेंटिकली आता है, किसी को इम्प्रेस करने के लिए, किसी को परेशान करने के लिए, है ना। तो फिर भी रोल में किसी के लिए बहुत अच्छा है, सेम पर्सन किसी के लिए अब ये तो बहुत अच्छा व्यक्ति है और किसी के लिए वो बिल्कुल you know कोई कहेगा उसकी बुराई करेगा।
जी।
तो ये सब नाटक में चलता है ना, भला करते हैं, बुरा कर, ये सब नाटक में चलता है।
हुँ।
बट जब हम नाटक का किरदार है ही नहीं तो हमारे लिए डजेंट मैटर
जी, जी।
किसी का ये ओपिनियन है। That is why we say कि सब अपनी लेंस से देख रहे हैं, है ना।
हुँ, हुँ।
स्टूडेंट स्टूडेंट की इमेज से अटैच्ड है तो उसे वार्डन नहीं पसंद आ रहा है, और so that is the thing.
Ji.
So हम किसी को किसी के लिए कैरेक्टर को अच्छा बनाने के लिए कुछ नहीं करना है। जस्ट एक्टर जागृत है तो वो हर रोल को जस्टिस करेगा, लोगों का क्या ओपिनियन आ रहा है। क्योंकि अगर वार्डन स्टूडेंट्स की सुनने लगे कि आपने ये क्यों किया, तो फिर उनको खुश करने के लिए तो फिर वो वार्डन के रोल को जस्टिस नहीं करेगा।
जी।
वार्डन का रोल है डिसिप्लिन सेट करना, अच्छे से काम हो, टाइम पे हो, तो उन सब से उस सब में प्रॉब्लम आने लगेगी। So that is why bigger picture में हम देखते हैं कि हर एक रोल जो है बहुत ज़रूरी है और हम सबको जो जो रोल मिला है या हमने क्रिएट किया है, जो जो भी हम कहें, ये बड़े नाटक में इसका बहुत इम्पोर्टेंस है, बहुत वैल्यू है। तो कोई रोल के प्रति क्या भी ओपिनियन दे, क्या भी थॉट प्रोसेस रखे, we don't care because it's just a role, है ना। रोल छोटे बड़े हो सकते हैं, लेकिन इसके पीछे जो एक्टर है वो सब स्टार हैं, सब सुपरस्टार्स हैं।
जी। जी।
तो सुपरस्टार का को ये नहीं मैटर करता है कि उसको रोल क्या दिया है, ये मैटर करता है कि वो किस एटीट्यूड से रोल प्ले कर रहा है।
जी।
तो रोल उसको मिला मिला हो सकता है सिर्फ एक गेट खोलने का, उसका रोल हो सकता है स्टेज पर, बट अगर स्टेज वाला व्यक्ति के अंदर ईगो है, तो then role को जस्टिस नहीं हुआ ना।
हम्म। जी।
सो रोल छोटे बड़े हैं, रोल्स नंबर वाइज हैं, बट हम जितना जितना soul के पर्सपेक्टिव से आते हैं, you know एक हैप्पी पर्सपेक्टिव से, इजी पर्सपेक्टिव से जब इस स्टोरी में आते हैं, तो बाहर में रोल को कोई कुछ भी कह रहा है, we are beyond that. और जब हम उसके बियॉन्ड हैं तो हम सब अपने रोल को जस्टिस कर सकते हैं और सबकी मदद कर सकते हैं।
जी, बिल्कुल। और कुछ लाइंस इस प्रकार से भी है कि सच क्या है ये हमसे ना पूछिए, क्योंकि हम लोग हैं बहुरूपिये, सच क्या है हमसे ना पूछिए। और ऐसा हम इंतज़ाम करते हैं, हम नाटक में काम करते हैं, ज़िंदगी एक नाटक है, हम नाटक में काम करते हैं। तो ये आखिरी कुछ लाइंस हैं।
हम्म।
तो आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ।
आप सच्चाई के बारे में कह रहे थे कि अपने सच्चे स्वरूप को जानो, वैल्यूज़ को जानो, तो आप इस लाइंस के माध्यम से क्या कहना चाहेंगे?
हम्म। तो यही है कि सच क्या है ये अभी एक्टर्स को पता ही नहीं है, क्योंकि एक्टर्स बहुत डीपली स्टिक चिपक गए हैं अपने रोल से, और इसीलिए आगे की लाइंस हैं कि अ, कोई जाने ना कोई पहचाने ना, हम्म, ऐसा हम इंतज़ाम करते हैं। और हम लोग अपने को बहु बहुरूपी है, क्योंकि हर एक अ, हर एक पार्ट में, हर एक soul को जो जो पार्ट वो प्ले कर रहे हैं उसमें कई तरीके के रोल्स हैं।
जी।
जैसे किसी के लिए हम मदर हैं, किसी के लिए डॉटर हैं, किसी के लिए फ्रेंड हैं, टीचर हैं। तो जब हम इन सब से अपने को समझ रहे हैं तो we feel like बहुरूपी, you know, कि कभी ये है कभी ऐसे हैं। बट जब हम समझते हैं कि हम एक एक्टर हैं और हम इस पार्ट में आए हैं और इस पार्ट में बहुत सारे रोल्स हैं, तो सबके प्रति एक ईजी एटीट्यूड आ जाता है। इ- इतना सारा मैनेज करना है, म- मतलब हर रोल की जो ड्यूटीज़ हैं, हर रोल की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसका प्रेशर नहीं फील होता है।
जी। हम्म, हम्म।
हम्म, हम ऐसा समझते हैं कि if I want to be a good mother, if I want to be अच्छी अच्छा हस्बैंड बनना है, तो पूरे दिन मुझे याद रखना पड़ेगा कि मैं हस्बैंड हूँ, हस्बैंड का क्या रोल है। बट स्पिरिचुअल मॉडल क्या कहता है कि जब एक्टर जगा हुआ है, एक्टर हंड्रेड परसेंट जागृत है कि मैं कौन हूँ ना, मेरी क्वालिटीज़ क्या हैं, और ये सारे रोल्स से मेरा कनेक्शन नहीं है, मेरा कनेक्शन है इन सब रोल्स के पीछे जो soul है, उनके साथ मेरा कनेक्शन है, वो मेरी फैमिली है।
जी। हम्म। जी।
अभी मुझे दिख रहा है चार लोग मेरी फैमिली है, है ना, लेकिन मेरी रियल फैमिली, ये तो रियल फैमिली है, ये तो पर्दे पे दिखने वाली फैमिली है, पर्दे पे दिखने वाला सीन है, ये तो ख़त्म हो जाएगा, ये फॉरएवर नहीं है।
हम्म। जी।
फॉरएवर क्या है? बैक स्टेज रियलिटी, कि यहाँ पे हम सब एक फैमिली हैं। तो जैसे ही हम इसमें आते हैं, यही कन्फ्यूजन की वजह से सच क्या है, है ना, हमसे ना पूछिए, ऐसा लिरिक्स हैं उस गाने में कि हमको पता ही नहीं है और हमसे पूछिए भी मत।
जी। जी, जी।
और इसीलिए अब हम यही इंतज़ार नहीं करें कि हमको हमारी स्टोरी से कोई फ्री करेगा या हमारी स्टोरीज़ एक पॉजिटिव टर्न लें ना, बाहर से हम वेट ना करें, बट हम खुद इंतज़ाम करें।
हम्म, हम्म।
कैसे? जैस जितना जितना एक्टर अपने ट्रुथ में आ रहा है, अपने सत्य में आ रहा है और उस सत्य से, उस ट्रुथ से इस रोल को अप्रोच कर रहा है, तो रोल की हर बात, किरदार की हर बात बहुत लाइट है, इजी है, जस्ट एंटरटेनमेंट के लिए चल रहा है। तो हमारे फीलिंग्स, हमारे इमोशंस, हमारा एक्सपीरियंसेस ये रोल के उतार चढ़ाव पे बेसिस नहीं है ना।
जी। जी।
तो इससे आ, कुछ कुछ मिनट के लिए स्टोरी से set back, you know, step back करना। स्टोरी से स्टेप बैक नहीं करेंगे तब सेट बैक है, लेकिन स्टोरी से स्टेप बैक करना, उसको डिटैच होना उससे।
जी, जी।
और इसी से ऑलवेज स्टोरी कैसी भी चल रही है, लेकिन अंदर की जो हमारी लाइफ है वो हमेशा अमीरी की होगी, you know, हमेशा लाइटनेस की होगी, हमेशा इतना निश्चिंतता की होगी।
हम्म।
और इस ऐसे जब हमारा एटीट्यूड होता है तो कोई ऐसा भी रोल है जिसमें बहुत डिप्रेशन है, जिसमें बहुत आ, उनको लग रहा है कि ना मेरे साथ ये बुरा हुआ, वो बुरा हुआ, मतलब बहुत पीड़ित हैं, अपने को समझ रहे हैं।
जी।
तो जब हम आर, हम एक्टर जागृत है तो लाइट जल रही है, तो ऐसे में क्या होता है कि ये जो अंधेरे वाली चीज़ है, ईगो वाला, you know, ये उधर भी लाइट जलती है।
जी।
तो ये हमारा बिगर काम है, बड़ा मिशन है कि हम सब एक्टर्स को उनकी स्टोरी से अलग, उनको लिबरेट करें, है ना।
जी। हम्म।
तो इससे क्या होगा कि हर एक्टर को जब पता है कि मैं एक्टर हूँ और स्टोरी अलग है, तो एक बेटर सोसाइटी क्रिएट होती है, है ना, एक सेंसिबल सोसाइटी क्रिएट होती है, समझदार आ, हमारा सब कुछ देश के लेवल पे ग्लोबली समझदारी से हम काम करेंगे, गवर्नमेंट एवरीथिंग, you know, जितनी भी हमें प्रॉब्लम्स लगती हैं, जितने भी हमें बाहर में ब्लेम करने के जो फॉल्टी एरियाज लगते हैं, वो सब खत्म हो जाएंगे।
जी।
जैसे ही हम सब एक्टर्स जागेंगे, सबसे पहले हम खुद करते हैं वो काम, अपनी स्टोरी से डिटैच होना, और धीरे धीरे दूसरों को भी फिर वो इंस्पिरेशन आती है, and we create a better society, much better society, जहाँ सब सेंसिबल है, इक्वालिटी की सोसाइटी है, जहाँ हम सब रोल्स प्ले कर रहे हैं बट हमारा प्यार एक दूसरे से है, सच्चा प्यार है एक दूसरे से।
हम्म। जी।
जी
तो आपको लग रहा है कि ये बहुत जल्द हम क्रिएट कर पाएंगे?
हाँ, ये इसी तरीके की बात है कि जैसे you know phone को डिस्चार्ज होने में तो बहुत टाइम लगता है, लेकिन चार्ज होने में हम आधा घंटा, you know बीस मिनट लगाएं, फ़ोन फटाफट चार्ज हो जाता है।
हम्म।
तो ऐसे ही एक्टर को जगाने के लिए अटेंशन की ज़रूरत है, लेकिन अगर कोई दिन में पंद्रह बीस मिनट भी निकालता है तो बहुत जल्दी वो लाइट क्रिएट होती है और हम एक्सपीरियंस करेंगे कि हम एक्चुअली उस सोसाइटी की तरफ बढ़ रहे हैं।
हुँ, हुँ। जी, बिल्कुल। और ये जो खेल है, आपने इनविजिबल स्टार की बात कही, soul की बात कही, ये क्या कई जन्मों के हैं या अभी ही देख रहे हैं हम? जैसे एक दूसरे के साथ ना बहुत लड़ाई झगड़ा है, बहुत हिसाब-किताब, तो क्या कहेंगे आप?
हम्म हम्म बिल्कुल, ये हर एक इनविजिबल स्टार जो है ये कई पार्ट्स प्ले करता है, क्योंकि हमारा जो ये नाटक है जो ट्वेंटी फोर सेवन चल रहा है, ये कोई दो तीन घंटे का नाटक नहीं है, ये मैनी थाउजेंड ईयर्स का नाटक है।
हुँ।
तो इस हज़ारों साल के नाटक में हर एक स्टार ने कई कई पार्ट्स प्ले करे हैं, you know, कभी मनोज का, कभी माइकल का, अलग अलग धर्म का, कभी अली बना है, same soul going through different different parts, you know, कभी देश के इस कोने में, दुनिया के उस कोने में, तो ये सब है।
हुँ। जी।
और इसीलिए आपस में जिसको कहें हिसाब किताब हैं, कई सारी ऐसी बातें हैं।
जी।
जी।
जी। अ, तो ये जो खेल है, ये जो Drama आपने बोला कई सालों का है, तो कितना लंबा है ये नाटक?
ये नाटक हम ट्रुथ के मॉडल से अगर देखें ना, तो ये नाटक अब फाइव थाउजेंड ईयर्स का है, हम ऐसा समझते हैं। कई आ, इसके you know proofs हैं कई बुक्स में और हिस्टोरिकली, बट उसमें ना जाके ये नाटक जो है फाइव थाउजेंड ईयर्स का है।
हुँ, हुँ।
और जब ये नाटक स्टार्ट होता है तो हर एक एक्टर बिल्कुल कॉन्शियस है, जगा हुआ है, तो सब अलग अलग रोल, वो जो सोसाइटी है इतनी सुंदर सोसाइटी जिसको आज भी हम सब याद करते हैं, तो वो ही सोसाइटी है जिसको कहा जाता है गोल्डन एज, उसको कहा जाता है सतयुग, जहाँ पर हर एक्टर अपने सत्य में है कि मैं अलग हूँ और स्टोरी अलग है।
हुँ। जी। जी।
तो उस सोसाइटी में भी रोल्स में अंतर होता है, कोई राजा है तो कोई असिस्टेंट है, कोई मैनेजर है तो कोई स्टूडेंट है, डिफरेंस है, लेकिन उनके इंटरेक्शंस में, आपस के प्यार में, उसमें कोई कमी नहीं है, क्योंकि वो सत्य का युग है।
जी।
और धीरे धीरे हमने देखा कि सतयुग चेंज होता है, फिर न त्रेता युग, द्वापर युग, और अब हम बोलते हैं कि बहुत घोर कलयुग है।
जी।
तो घोर कलयुग का मतलब ही यही है कि हर एक्टर इतना सो गया है, इतना कंफ्यूज हो गया है कि completely ruled by ego, completely ruled by story, कहानी।
ji. हुँ।
तो इसीलिए प्यार देना, सम्मान देना, रिलेशनशिप, सब कुछ कहानी के बेसिस पे है, अपना पराया सब।
हुँ।
एंड यहाँ से ही ईगो ही प्रॉब्लम है ना, ego is the only problem. तो ईगो को जितना हम हटाते हैं, लाइट क्रिएट करते हैं, तो सतयुग we are creating internally and externally.
जी। अ, कई बार कहा जाता है कि हम सब ना भगवान की कठपुतली हैं, वो जैसे चला रहे हैं, जैसे नचवा रहे हैं या रोल दे रहे हैं, हम वैसा कर रहे हैं।
तो क्या भगवान हमें इस प्रकार के नाटक में रोल करने के लिए भेजा है जिस जहाँ पर दुख हो, या फिर कई बार हमें रावण जैसे रोल मिल जाता है, है ना?
<laughs>
कई बार हमें गुंडे जैसे या नेगेटिव जैसे रोल भी मिलते हैं, तो फिर हम दुखी हो जाते हैं।
हम्म हम्म
तो हमें दुखी होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, क्योंकि नाटक में ही तो रोल मिला है हमको ये।
हम्म um, जब हम कहते हैं या सुनते हैं कि परमात्मा डायरेक्टर हैं, तो यहाँ पे एक वर्ड आता है कि you know इनकी किस्मत, ना, कि, किसी की किस्मत, तो जिसकी जैसी कहानी है तो हम कहते हैं इनकी ऐसी किस्मत है।
जी। जी।
तो किस्मत का मतलब है कि किसकी मत पे चलते हो, किसके डायरेक्शंस पे चलते हो।
हम्म। हम्म।
तो अब हर soul के पास ऑप्शन है कि वो अपना डायरेक्टर या तो परमात्मा को बनाए या शैतान को बनाए, रावण को बनाए।
ओके। हम्म हम्म।
परमात्मा डायरेक्टर है का मतलब ये नहीं है कि वो कंट्रोल कर रहा है।
जी।
परमात्मा डायरेक्टर का मतलब है कि वो एक्टर को हाईएस्ट डायरेक्शंस देगा, वो बेस्ट डायरेक्शन देगा, और उस बेस्ट डायरेक्शंस पे, हाईएस्ट डायरेक्शंस पे चलने चलने से एक्टर स्किलफुल होता है।
जी। जी।
एक्टर की क्वालिटीज़, उसकी शक्तियाँ, उसके गुण वो परफेक्टली निकल के आते हैं, उसकी उसकी रियल पर्सनैलिटी, और फिर उससे वो कोई भी रोल प्ले करेगा परफेक्टली करेगा।
हम्म। जी।
बट जहाँ पे किस्मत की बात आती है तो हमने अगर शैतान की मत पे चल रहे हैं, रावण की मत पे चल रहे हैं, और रावण का मतलब, शैतान का मतलब कि ये जो खेल और ये जो नाटक चल रहा है, जो Drama चल रहा है, इसका कुछ भी हम इसका कुछ भी मैं समझ रहे हैं, अपना समझ रहे हैं कि ये मैं हूँ।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म।
अच्छी जॉब है हमारे पास, हम एक अच्छी फैमिली से आए हैं जहाँ पे बहुत ही you know धन रहा है, तो हम अपने को समझते हैं कि मैं बहुत ऐसा हूँ।
जी।
तो ऑब्वियसली फिर हमारा जिनके पास कम है या कुछ, उसके प्रति डिफरेंट भाव होगा। तो इन ये सब, ये इन पहचानों से आना, तो मतलब हमारी किस्मत रावण लिख रहा है, शैतान लिख रहा है।
जी।
और जब हम अपने को स्टोरी से अलग करके करते हैं तो डायरेक्शंस जो है वो परमात्मा की डायरेक्शंस है, you know कहें हम एंजल की डायरेक्शन, फरिश्ते की, तो वो सिखाएगा एक्टर को you know always जो एक्टर की बेस्ट पर्सनालिटी है, you know he is always the best, तो उसको इमर्ज करता है।
जी। जी।
सो, हम किसकी मत पे चल रहे हैं, हम कैसे अपनी किस्मत बनाएं, कैसी कहानी बनाएं, that depends on us.
Ji.
Ravan को अपनी किस्मत का पेन दे या परमात्मा को या एंजल को पेन दे, तो वो हमारे ऊपर है। और ये हम कैसे देख सकते हैं, जितना Ravan based you know story, जितना रावण बेस्ड एक्टर है, तो ज़्यादातर लॉट ऑफ आइडेंटिटीज अंदर में, लॉट ऑफ फॉल्स आइडेंटिटीज, और through out the story experience होगा मैं बेचारा, मुझे मांगना है, मुझे चाहिए चाहिए चाहिए, क्योंकि रावण का मतलब फुल ऑफ नीड्स ना, फुल ऑफ डिज़ायर्स, ये रावण है।
जी। जी, जी। जी। हम्म।
तो अंदर में हम देख सकते हैं कि बहुत डिज़ायर है, बहुत नीड्स हैं, तो that is the, ये चेकिंग करना अच्छी बात है। और फिर दूसरी तरफ है एक्टर को एक्चुअली कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि वो पूरा फुल है, उस वो तो बस थोड़ी देर के लिए एक रोल प्ले कर रहा है।
जी।
तो यहाँ से जब हम अप्रोच करते हैं तो मुझे अनन्या की कहानी से कुछ नहीं चाहिए, कुछ हाथ लग के कुछ होगा नहीं, क्योंकि इनविजिबल जो स्टार है उसका दुनिया, उसका सब कुछ अलग है, वो तो यहाँ पे थोड़ी देर के लिए नाटक में आया है।
हम्म। राइट।
सो, ये चेक करना ज़रूरी है और फिर चेक करके शिफ्ट करना, you know, change करना। नाउ अब हम अपने परमात्मा को, एंजल को, इसकी डायरेक्शंस पे चलें, और इसकी डायरेक्शंस यही हैं कि डिटैच फ्रॉम the story, आप कहानी से अलग हो ना, तो अपने को कहानी से अलग, आप जो आत्मा हो इसमें जगो, इसमें अपने आप को जागृत करो ना।
जी। जी, तो अपने नज़रों में भी हम हीरो बन सकते हैं, कोई भी कैरेक्टर निभाते हुए।
बिल्कुल। हम्म, क्योंकि परमात्मा जो की नज़र में हर एक एक्टर हीरो है, है ना।
जी, ओके।
तो जब हम उस नज़र से अपने को देखते हैं तो हम पहले तो यहाँ से हीरो, और हीरो मतलब you know वो हर चीज़ लाइटली, प्यार से, बिल्कुल खुशी से, मतलब loved by all. Hero means loved by all, popular, known by all. तो ये दुनिया की लेवल पे सब मुझे जाने, दुनिया के लेवल पे कैरेक्टर जाने, ऐसा नहीं। soul के अंदर ये नेचुरल नोइंग है कि मुझे सब प्यार करते हैं, सब आत्माएं मुझसे प्यार करती हैं।
हम्म। जी।
अभी कैरेक्टर्स के बीच में कुछ भी हो रहा है, परमात्मा का मुझसे प्यार है तो सबका है ना। तो इससे हम अपनी नज़रों में हीरो बनते हैं, मतलब हम खुद हैं ही हीरो, बनना भी नहीं है, हम हैं ही हीरो।
जी।
हीरो को इमर्ज करना, और इस तरीके से फिर रोल में भी वो रिफ्लेक्ट होगा धीरे धीरे।
जी, बिल्कुल। तो ये जो गाना है, इस गाने में नारियों के किरदार दिखाया गया है और एक क्वेश्चन है, क्या नारी को भगवान सदा सहन करने की पार्ट दिया है और क्या ऐसे नाटक से हमें मुक्ति मिल सकती है?
जैसे हमने कहा ना कि हमारी जो किस्मत है वो हम खुद ही लिख रहे हैं, किसकी मत पे चल के, किसके डायरेक्शंस पे चल के।
हम्म।
तो बाहर से तो कोई डायरेक्शंस ना हमें दे नहीं रहा है। हम बैठे हो सकते हैं भगवान के मंदिर में, मस्जिद में, और वहाँ पे भी अंदर में रावण की डायरेक्शंस चल सकती हैं।
जी, जी।
सो आउटर नथिंग मैटर्स, अंदर में हम किसकी डायरेक्शंस पर हैं। और second part, what was the second part?
जी, जो नारियों की बात कही गई है, इस गाने में दिखाया भी गया है, तो सदा सहन करने का पार्ट दिखाया गया है।
Hmm hmm
आज भी हम देख रहे हैं कि बहुत सारे अत्याचारों का सामना करना पड़ रहा है, डोमेस्टिक वायलेंस का भी सामना करना पड़ रहा है, तो क्या हमें ऐसे नाटक से मुक्ति मिल सकती है?
देखिए, ये आइडेंटिफाई करना कि फीमेल्स के साथ ऐसा ज़्यादा हो रहा है, yes, but it's both ways, you know, हर जगह हम देख सकते हैं, हर एक की स्टोरी में मेल कॉस्ट्यूम हो चाहे फीमेल कॉस्ट्यूम हो, बातें आ रही हैं, प्रॉब्लम्स आ रही हैं और उसको फेस करने के लिए एक्टर is not conscious. तो इस तरीके की बातें, you know, लो लोनेस या हम बोलें कि uh, ये नेगेटिव सीन्स इस तरीके के सब जगह चल रहे हैं। नाउ हमारे सबके पास यही हमारे लिए सबसे बड़ी लॉटरी है कि हम सबके पास ऑप्शन है फ्री होने का।
जी।
तो मुक्ति का मतलब आ, यहाँ पे हम कहते हैं लिबरेशन मतलब जीवन मुक्ति।
जी।
तो जीवन मुक्ति मतलब एक सेकंड की बात होती है। जीवन मुक्ति के लिए हमको आ, हम सोचें कि कल से मैं स्टार्ट करूँगा, कल से you know मैं आज नहा वहा लेता हूँ, फिर कल से अच्छे से शुरू करूँगा।
हम्म।
ये सब होती है रावण की डायरेक्शंस, ये सब ईगो की डायरेक्शंस है, क्योंकि वो पोस्टपोन करना चाहता है जीवन मुक्ति का, आ, कि soul जीवन मुक्ति में आए।
जी।
और जीवन मुक्ति का मतलब बस इतना है, कहानी को छोड़ देना, कहानी की हर बात को, कहानी से रिलेटेड हर किरदार को, हर सीन को छोड़ देना।
जी।
तो एक सेकंड में हम छोड़ सकते हैं, एक सेकंड में, क्योंकि हम सबके पास, जैसे एक बर्ड है ना, एक चिड़िया है, वो पकड़ के बैठी है एक डाल को, तो डाल ने चिड़िया को नहीं पकड़ा है, चिड़िया ने डाल को पकड़ा है।
जी। हम्म। जी।
एक सेकंड में अगर हम चिड़िया को आ, कहें कि तुम्हारे पास पंख हैं तो वो उड़ सकती है। तो ऐसे ही हर एक soul के पास एक सेकंड में we can start flying. Just ये कि मैं ये कहानी का कुछ भी मेरा है ही नहीं, ये जस्ट नाटक की एक कहानी है और एक सेकंड में we can experience that, जीवन मुक्त हो सकते हैं।
जी।
तो जितना हम ये बार बार इस जीवन मुक्ति में आते हैं, तो जैसे कहा ये कहानी की बातें, इन सब का प्रभाव कम होने लगता है, ख़त्म होने लगता है, और इसी को कहेंगे जीवन मुक्ति, इसी को कहेंगे लिबरेशन। तो ये ऑप्शन सबके पास है, हर एक एक्टर के पास है।
जी, तो आज से हम ये कर सकते हैं, अगर कोई भी डालियों को हमने पकड़ पकड़ रखा है तो उसे हम छोड़ करके आगे बढ़ें। तो आपसे अंतिम मोड़ पर हम पहुंच चुके हैं। मैं जानना चाहूँगी, जैसे आपने कहा कि थोड़ा-सा बैक स्टेप लीजिए या थोड़ा रुकिए और फिर थोड़े अच्छे चिंतन करिए और फिर आगे बढ़िए, अपने किरदार को देखें। तो वो कैसे देखें? अगर आप थोड़ा एक मिनट Meditation या कुछ गाइडेड Meditation करा पाएँ।
हम्म हाँ, ऑल the जितनी भी ओल्ड स्टोरीज हैं, पुरानी कहानियाँ हैं, पुराना देखने का तरीका है, नज़रिया है, उन सबको छोड़ना। तो अब नया नज़रिया क्या है, नया देखने का तरीका क्या है, तो वो नया तरीका है ट्रुथ के बेसिस, है ना? तो हम इसको एक मिनट एक्सपीरियंस करते हैं।
तो यहाँ पर हम देखते हैं soul को एक स्टार की पिक्चर में, बहुत छोटा सा चमकता हुआ सितारा, और ये चमकता हुआ सितारा एक लाल प्रकाश की दुनिया में है। तो ये जो लाल रंग है ये हमारा कंसंट्रेशन बढ़ाता है, अटेंशन बढ़ाता है। एक लाल प्रकाश की दुनिया है और यहाँ पर बहुत सारे छोटे छोटे सितारे हैं और सब सितारे हानि से परे हैं। किसी भी सितारे को कोई भी हर्ट नहीं कर सकता। ये सब सितारे अमर हैं। हर एक सितारा इमॉर्टल है, अमर है। और सभी सितारे बहुत प्यारे हैं, सब इक्वल हैं, सब एक ही परिवार के हैं और सब स्पेशल हैं। और सभी सितारों का एक सुप्रीम दोस्त है, वो भी एक सितारा है। और ये दोस्त सिर्फ प्यार देता है, सिर्फ सम्मान देता है। और इस सुप्रीम दोस्त का जो प्यार है हर एक सितारे के प्रति, वो नाटक के रोल पे डिपेंडेंट नहीं है, कंडीशनल नहीं है कि नाटक में क्या किया, रोल में क्या हुआ। वो हर एक को परफेक्ट देखता है, परफेक्ट।
तो सबका ट्रुथ ये है कि सब परफेक्ट हैं, सब स्टार्स हैं, और यहाँ से इस रेड लाइट की दुनिया से थोड़ी देर के लिए आवाज़ की दुनिया में एक स्टेज पर आते हैं और इस स्टेज पर एक नाटक चल रहा है। नो एट बिलियन कैरेक्टर्स, आठ सौ करोड़ कैरेक्टर्स हैं, कहानियाँ चल रही हैं, इतने सारे सीन्स हैं, बहुत सारी कहानियाँ हैं, पॉलिटिक्स, ट्रेजेडी, एक्शन, वॉर, बहुत सारी कहानियाँ हैं। इस स्टेज पर नाटक चल रहा है और जब एक्टर जागृत होकर इस कहानी में एंटर करता है, उस वक्त कहानी कैसी भी लो स्टेट में हो, सैड टर्न्स हो उसमें, ट्रेजेडी के सीन्स चल रहे हों, क्राइसिस के भी सीन्स हों, कितनी भी बड़ी घटना हो रही हो, लेकिन वो सब बस नाटक में ही है। और नाटक जैसे ही पर्दा बंद होगा, नाटक भी ख़त्म हो जाएगा। तो जब ये जागृति से एक्टर एंटर करता है स्टोरी में, तो यहाँ से वो नाटक की दुनिया में भी सत्य का प्रकाश डालता है। वो खुद जीवन मुक्त है और अपने सब पूरी फैमिली को भी, आत्माओं का जो पूरा परिवार है, उनको भी उनकी कहानियों से फ्री करता है और उन सब की जो नॉर्मल अवस्था है, हमेशा लकी फील करना, सब लकी स्टार्स हैं, सब हानि से परे हैं, दुख चिंता से परे हैं। जब सब एक्टर्स, सब स्टार्स इस सत्य की लाइट में वो देखता है, तो नाटक के बाय प्लॉट्स बदलने लगते हैं और यहाँ पर भी एक अच्छा सेटअप, सतयुग का setup, golden age, perfect world, इसकी स्थापना होती है। परफेक्ट वर्ल्ड जहाँ जैसे आत्माएं कोई रोगी नहीं है, आत्माएं मोटी पतली नहीं है, परफेक्ट है। तो इस सीड को पानी देने से पेड़ भी हरा भरा होता है। हमारा लक्ष्य है सीड को, बीज को पानी देना। आत्मा एक बीज है और सब पर सत्य का प्रकाश डालना। Thank you. Om Shanti.
तो दोस्तों, आज का कार्यक्रम आपको कैसा लगा? आप हमें चौरानवे चौदह पंद्रह चौदह पंद्रह पर कॉल करके बता सकते हैं। सिस्टर अनन्या, आपका बहुत बहुत धन्यवाद आज के इस प्रोग्राम में आने के लिए, और thanks उनका भी जिन्होंने ये गाना लिखा है, आनंद बख्शी साहब और म्यूज़िक डायरेक्टर लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी, और साथ ही साथ इस गाने को गाया है आशा भोसले जी। तो इतने खूबसूरत गाना हमारे सामने है, इसे हम अलग नज़रिया से सुनते थे, आज एक अलग नज़रिया से सुनेंगे radio Madhuban one zero seven point eight F M पर। सुनते रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्ते।